जय हिंद साथियों, Urjaswi journey club में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, वीडियो में बढ़ने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक ज़रूर करें और शेयर ज़रूर करें, क्योंकि ये वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक के ऊपर बनाई जा रही है। दोस्तों, अगले साल अप्रैल में हमारे देश की पहले hydrogen ट्रेन का ट्रायल होने जा रहा है। ये ट्रायल होगा sonipat jind के बीच में, जो कि 90 किलोमीटर के आसपास का सेक्शन है। दोस्तों, इस प्रोजेक्ट के ऊपर लगभग 120 करोड़ रुपए खर्च होने का एस्टिमेट बनाया गया है। तो फिलहाल अभी jind में इसका hydrogen स्टेशन बनाया जा रहा है और उसके बाद sonipat में hydrogen स्टेशन बनाया जाएगा। दोस्तों, आपको पता ही होगा कि 2016 में देश की पहली सीएनजी गाड़ी भी sonipat jind के बीच में चलाई गई थी, जो कि कामयाब है और अभी भी चल रही है। दोस्तों, hydrogen ट्रेन का जो ट्रायल है वो होगा चार चार कोचेस के दो ट्रेनों के साथ किया जाएगा। अब ये कैसे होगा, यह hydrogen काम कैसे करता है? दोस्तों, as per the railway officials कि ट्रेन में जो इंजन है उसमें hydrogen फ्यूल सेल छोड़े जाएंगे, जिसमें ऑक्सीजन और hydrogen मिक्स करके एनर्जी प्रोड्यूस की जाएगी। और सबसे बड़ी खास बात यह है कि ये ट्रेन 140 किलोमीटर की स्पीड को भी अचीव कर सकती है बहुत ही कम टाइम में। और सबसे बड़ा फ़ायदा हमारे पर्यावरण का होगा कि कोई भी कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन इसमें रिलीज़ नहीं होती है। और फ़िलहाल अभी दोस्तों एक ट्रायल हुआ था जो कि मतलब रेलवे की तरफ से नहीं हुआ था, वो कालका शिमला मार्ग पे हुआ था। उसमें वो फेल हो गया था। उसकी दिक्कत ये थी कि उस, उस रूट पे ऊंचाई बहुत है और गोलाई बहुत है। हालांकि ये मतलब रेलवे की तरफ से ऑफिशियल ट्रायल नहीं था। ऑफिशियल ट्रायल ये जो होने लगा है अगले साल शुरू होगा अप्रैल 2024 में। और मैं आपको एक बात और बता दूं, फ़िलहाल पूरे दुनिया में germany ही पहला देश है जो कि hydrogen से ट्रेन चला रहा है। और अगर भगवान के दया से हमारे देश में अगर ये ट्रायल सक्सेसफुल होता है, और मैं उम्मीद करता हूँ कि ज़रूर होगा, तो भारत दुनिया का दूसरा देश बन जाएगा जो hydrogen से मतलब ट्रेन चलाने वाला देश बनेगा। मतलब ये हमारे देश के लिए बहुत ही गर्व की बात होगी। तो आप सभी से बस यही रिक्वेस्ट है, सबसे पहले प्रार्थना करें कि हमारा जो hydrogen ट्रेन का जो ट्रायल है वो कामयाब हो जाए। और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक ज़रूर करें।